तो खाड़ चकते हो खाड़ लो यही खड़ा है यार लेकिन जब हमारी बारी आ गई न तो चीक भी नहीं निकलने देंगे यही समझा रहा हूं बार बार इसका मतलब महबबत मतलब सिंदगी जोया बहुत आई गई आदि मगर इस बार तुम्ही आना शायद काफिर हो गया हूँ गीता कुरान की बाते सची नहीं लगती और वो जो अब वफा वफा चिला रही है उसको कहो उसके मुझे वफा की बाते अच्छी नहीं लगता महबबत के नशे में जूटे खौप दिखा गई मैं क्या बताओ कैसी थी उसकी आदा है कमबक्त पानी में आग लगा गया तुफानों में दिये जलते देखे हैं मैंने बिन माबापके बच्चे बलते दे हैं मेरे मेरी सोच से जगड़ा हुआ है मेरी सोच ने उसे अभी तक पकड़ा हुआ है मैं भगवान को पूछता हूँ और अल्ला को भी मानता हूँ फिर भी लोग कहते हैं लड़का बिगड़ा हुआ है बहुत खतरना खेलता है ये बंदा ड्रॉप के लिए कुछ भी कर सकता है और इससे मिलो ये हमारी टीम का प्रो प्लेयर है एक बोट से भी मर सकता है मैं दान में आबेरा लगएगा फेरो ए अपनी गड़ी मैं तो कुता भी सेर मैं दान में आबेरा लगएगा फेरो ए अपनी गड़ी मैं तो कुता भी सेर याद रखे है अरियाना के था कोई गाना इसे गिता मैं बोल लिख ज्यागी गलम मेरी भीगी भीगी सी पलकों पे रहे गए ऐसे मेरे सपने जलम तेरा भी किसे के मिलन को मैं गरीबू मैं गरीबू पहली फुर्सत में निकाल कोई जरूत में हिंदु संब तेरी अपसे घल्प चाहिए था यार एक मेरा के दोस्ते यार वह बहुत गरीब है उसको पास आलोग नहीं है उसको दे दीजै क्या ठीक है बुलाओ अरे आप हमने वहाई है आगे भाई देखिये यही है बहुत का अकाउंट खरीदने का दम रखते हैं आलोग तो दूर का बात है म्यूजिक उसने कहा तुमारे साथ पूरे जिन्दगी बिताओं कोई जरूरी थोड़ी है मैंने भी कहा चलो खत्म करते हैं ये रिष्टा मेरी भी कोई मजबूरी थोड़ी है मुझे अपने रिष्टेदारों से बस एक ही चीज़ कहनी है माई डियर रिष्टेदार अपने घर बैठकर अपना काम किया करो इतना विल्ला कौन है या डेली डेली हमारे घर पे आजाते हो थेंक यू